मैं शुभम मिश्रा और आप हमारे साथ देख रहे हैं LiveindiaNews. चुनावी सफर के तहत आज हमारी मुलाकात आदर्श समाज पार्टी के उम्मीदवार डेरिक स्मिथ जी से हुई है, जो कि पार्टी के तरफ से चुनावी विधानसभा चुनाव में चुनावी मैदान में हैं। हम इनसे बातचीत करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि, कि इनकी चुनावी मुद्दा क्या है और किस किस मुद्दा के साथ इस बार आप विधानसभा चुनाव में आए हैं। सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत है हमारे चैनल पे।
धन्यवाद, धन्यवाद सर, धन्यवाद।
आप इस बार विधानसभा चुनाव में चुनाव लड़ रहे हैं, क्या-क्या मुद्दा के साथ आप चुनावी मैदान में उतरे हैं?
जी जी। देखिए, हम लोग इस बात से लड़ रहे हैं, आदर्श समाज पार्टी हमारी कमिटेड है किसके लिए कि जो करप्शन है, जो डिसऑनेस्टी है, उसके अगेंस्ट में है और जो भ्रष्टाचार है उसके अगेंस्ट में है। और देखिए, गवर्नमेंट की जितनी भी स्कीमें होती हैं वो सफल होनी चाहिए, क्योंकि सरकार बहुत खर्चा करती है जो डाउनवर्ड लोग हैं, जो डाउन ट्रॉडन लोग हैं, उनको अपलिफ्ट करने के लिए, और वहीं पर हमें आगे आना है और उन्हीं लोगों के लिए सरकार की जितनी भी स्कीमें हैं अच्छी तरह से लागू हो जाए, ये हमारा सबसे बड़ा मुद्दा है। और हमारी पार्टी जो है भाई भाईचारे में विश्वास करती है और हमारी पार्टी जो है सारे सब लोगों को लेके चलना चाहती है। जैसा कि हम देखते हैं समाज के अंदर कि गैप बढ़ता जा रहा है अमीर और गरीब में, वो सब उस चीज़ को भी दूर करने का हमारी पार्टी का पक्का इरादा है। हम लोग कमिटेड हैं उस चीज़ को दूर करने के लिए। और एक साफ छवि वाले व्यक्ति को हमारी पार्टी ने हमेशा प्रमोट किया है। डॉक्टर चंद्रपाल हमारे अध्यक्ष हैं और आईएएस हैं, रहे रहे chief secretary government of India में रहे रहे। उन्होंने ये पार्टी 2008 में फॉर्म करी, 2011 में वो मान्यता मिल गई और वो स्वयं भी खड़े हुए हैं एमपी के इलेक्शन के लिए कई बार, और मुझे विश्वास है कि वो एक न एक दिन अवश्य जीत करके आएंगे। और <clears throat> sir, उनका यही कहना है हमेशा कि हमें जो समाज के, क्योंकि वो उसमें रहे एज अ ब्यूरोक्रेट रहे, यूपी के अंदर रहें, तो काफ़ी उन्होंने देखा है कैसे कैसे जो है आ, स्कीमें जो है गवर्नमेंट की फ्लाउट की जाती हैं, उन पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता। लोग अपने आप अपना अपना सेल्फ इंटरेस्ट ज़्यादा रखते हैं बस पर समाज का और देश का। वो चीज़ हमारे लिए बहुत अहम है, उसी लिए हम खड़े हो रहे हैं। और यही हमारा उद्देश्य है कि हम कैसे भी समाज का उत्थान करें जहाँ जहाँ कमियाँ हैं अपने काम से।
सर, हमने आपके क्षेत्र का भ्रमण किया है, कुछ लोगों का कहना है कि रोजगार की बहुत बड़ी दिक्कत हो रही है, रोजगार की दिक्कत है आगरा में। क्या क्या मानते हैं कि रोजगार कैसे आएगा आगरा में?
देखिए, रोज़गार की बात तो जहाँ तक है वो है तो दिक्कत सब जगह एक सी ही, लेकिन ये है कि देखिए आजकल नौकरियाँ मिल जाती हैं, लेकिन अगर बच्चे के अंदर स्पेशलाइजेशन है, वो कमिटेड है, स्पेशलाइज है उसकी जो नॉलेज, देखिए अब स्किल बच्चों, मैं एज अ टीचर रहा हूँ चालीस साल इंटर कॉलेज में, और मैं अखबार भी बहुत पढ़ता हूँ। मैंने हर आर्टिकल में यही पढ़ा है कि जब तक बच्चा अपने आप को अपस्किल नहीं करेगा, अपने day to day knowledge gain नहीं करेगा जिस फील्ड के अंदर वो एंटर होना चाहता है, तब तक उसके लिए नौ, नौकरी पाना मुश्किल है। क्योंकि देखिए टेक्नोलॉजी का ज़माना है, काफ़ी कुछ अब टेक्नोलॉजी आगे बढ़ गई है, उस टेक्नोलॉजी को पकड़ना आजकल के नौजवान के लिए काम बन जाता है। हमारा, हम देखते हैं कि हमारे खुद के बच्चे जो है वो अपने आप को अपडेट करते रहते हैं, अपडेट करते रहते हैं, एग्ज़ाम पास करते रहते हैं। एक तरफ तो ये है कि हम जितनी मेहनत करेंगे उतनी ही अपने आप को लकी बनाएंगे, और दूसरी तरफ ये है कि हम मेहनत करके जो एग्ज़ाम पास करने होते हैं, जो टेक्नोलॉजी के बराबर में आने वाली बात होती है, वो बहुत इम्पोर्टेंट है, हर बच्चे के लिए इम्पोर्टेंट है। और ये बच्चा अगर ये सोचता है कि मैं आ, इंटर पास करने के बाद मेरे को मिल जाएगी या बी ए एम ए पास करने के बाद, ऐसे नहीं मिलती है। नौकरी के अंदर टू हंड्रेड परसेंट कमिटमेंट चाहिए होता है। और ये भी होता है कि वो किस ईमानदारी से पेपर देता रहा है अभी तक, जो नॉलेज है उसके अंदर प्रोफेशनल नॉलेज होना ज़रूरी है। अगर मान लो वो एम बी ए कर रहा है तो professionally he should be very sound, अगर वो बी सी ए कर रहा है तो professionally he should be very sound. हर चीज़ को वो बहुत अच्छी तरह से सीखे, हर बच्चा सीखे, ताकि वो जब उसका वो हो, नौकरी की बात आए या उसका कोई टेस्ट हो तो उसमें वो सफल हो जाए। तो ये तो है बात। अच्छा, अभी क्या हो रहा है आजकल के टाइम में कि लोगों ने बीटेक के अंदर मास रूप में दाखिले लिए। अब देखिए, मैं तो शुरू से यही कह रहा हूँ, क्योंकि मैं आर्ट्स आर्ट साइड का, ह्यूमैनिटीज़ का व्यक्ति रहा हूँ, तो हमें बैलेंस करके, अब ये भी बात आ रही है कि हमें एक तरफ साइंस को भी इम्पोर्टेंस देनी है, ह्यूमैनिटीज़ को भी इम्पोर्टेंस देनी है। ह्यूमैनिटीज़ का बहुत बड़ा रोल है कैरेक्टर फॉर्मेशन में और अपने जीवन को चलाने में। ह्यूमैनिटीज़ अगर आदमी के अंदर वो मानवता के प्रति प्रेम होगा तभी वो एज एन इंजीनियर अच्छा काम कर सकेगा। अगर वो ह्यूमैनिटीज़ को, ह्यूमन बीइंग को नज़रअंदाज करता है तो वो अच्छा इंजीनियर नहीं बन पाएगा। क्यों? क्योंकि उसके दिमाग में सारे जो उसके जॉब से रिलेटेड है प्रोफेशनलिज्म वो भरा हुआ है, लेकिन ह्यूमैनिटीज़ के प्रति वो निल है।
तो जैसा कि हम देखते हैं, पढ़ते हैं, हमारे को हमदर्दी हर एक व्यक्ति से होना चाहिए, ख़ास तौर से जो हमारे भाई लोग हैं, गरीब लोग हैं, उनके साथ हमारे को अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करना बहुत आवश्यक है आजकल के टाइम में।
सर, आखिरी सवाल आपसे, आखिरी सवाल आपसे, अगर आप विधायक बनते हैं तो आप सबसे पहला तीन काम अपने क्षेत्र के लोगों के लिए क्या करेंगे?
जी सर। देखिए, मेरे पास जैसे मेरे को फीडबैक मिलेगा, मेरे पास लोग आएंगे, ठीक है। मेरा ये काम है कि मैं पहले तो जो भी गवर्नमेंट की स्कीम लागू हो सकती है उनको लागू कराऊंगा सर, और उनकी मदद करूंगा। और पहली बात। दूसरी बात यह है कि मेरे को शुरू से मैं सोशल सर्विस में रहा हूँ, लोगों का मैंने चाहता हूँ कि उनकी जो फाइनेंशियल कंडीशन है जितने भी जैसे भी हो सकती है, अगर किसी को मकान की प्रॉब्लम है या किसी को बड़ी प्रॉब्लम है, ये आपके जो है शौचालय की प्रॉब्लम अभी भी बनी हुई है, शहर के अंदर बनी हुई है, वो प्रॉब्लम भी मुझे को टैकल करनी है जहाँ जहाँ है। और लोग जो गली बस्तियों में जैसे कि खरंजा ख़राब हो रहा है, लाइट नहीं है, ये तो खैर करना ही करना है। ये तो मिल करके मेरे को जो नगर निगम है, जो भी इसमें एजेंसी लगी हुई है, उनके साथ बैठ करके मेरे को उनका जो जो लिविंग कंडीशंस है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए। सफाई से जो है, कहते हैं ना, cleanliness is next to godliness. अगर सफाई रहती है तो लोगों के मन भी वैसे ही बनता है। और हर चीज़ में स्वच्छता, जैसे हमारे मोदी जी कहते हैं, हर चीज़ में स्वच्छता होनी चाहिए, चाहे वो रहने में हो और कूड़ा उठाने में हो, जीवन में हो, वो बहुत इम्पोर्टेंट है लाइफ के अंदर। एक अच्छा मन लेकर के अगर चलते हैं तो लोग भी समझ जाते हैं कि इनका जो इंटेंशन है बिल्कुल क्लियर है, और वो फिर गलत रास्ता दिखाने का प्रयास नहीं करते हैं। और ये बनने के बाद मेरा तो यही रहेगा कि मैं जो है किसी तरीके से लोगों का जितना मैक्सिमम फ़ायदा हो सकता है करूँगा, अपने लेवल पे, सरकार के लेवल पे। I will be committed towards it.
चलिए, धन्यवाद सर, आपने चुनाव प्रचार में से समय निकाल कर हमारे चैनल को समय दिया, इसके लिए आप हम लोग आपका आभार है। तो आपने देखा कि किस तरह से डेरिक स्मिथ जी का कहना है कि अगर वो विधायक बनते हैं तो जो क्षेत्रीय एरिया है, जो शहरी इलाका है, उसमें शौचालय की सबसे बड़ी दुर्लभ स्थिति है, तो उनको या सुधारने का प्रयास करेंगे, नगर निगम से हो या जहां तक भी हो, या उस अधिकारी तक जाकर अपनी बातों को रखेंगे और उसको उस को सुचारू रूप से चलाएंगे। तो ऐसे ही तमाम बड़ी और छोटी खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें liveindianews। धन्यवाद।